नगर के जनसेवा हॉस्पिटल में एक महिला के पेट से करीब 12 किलो की गठान निकालने का सफल आपरेशन करने का मामला सामने आया है जनसेवा के डाक्टर जितेंदर पाल ने बताया कि सेलाना निवासी लिला भाई उम्र 50 वर्स अपने पेट की बिमारी से करीब एक साल से गरसित थी जिनकी जांस के दोरान करीब 12 किलो का ट्यूमर पेट में पाया गया का सफल आपरेशन किया गया जिसके बाद महिला अब ठीक बताई जा रही है गोर तलब है कि इसके पहले भी करीब 2 से 3 किलो के ट्यूमर का सफल आपरेशन जनसेवा अस्पताल के डाक्टर द्वारा किया जा चुका है कि अपने साथ वर्ष के मैला है लीला बाई सेलना की जगे से आई थी सब्जी बेजने का काम करती है उनको एक पेट में ट्यूमर है और ट्यूमर उनको दो साल से था और काफी गरीब इस्तती की वज़े से उन्होंने कहीं नहीं नहीं कराई थी उज्जेन में बहुत पैसे का साथ खर्चा था इसलिए वो नहीं गयवा अपने जंसेवा अस्पताल माय क्योंकि मरीज के इसाब से जो पैसा है काफी कम रेट है टरस्ट के इसाब से काफी कम रेट लगता है तो लोगों के बर्ती किया और उसके बाद आज ऑपरेशन हुआ है उनका ऑपरेशन में एक तो रिस्क की पेशेंट था तो अपने आके जो टीम है टीम वर्ग था पूरा उस टीम ने पूरा अच्छे से उसको ऑपरेशन किया है मरीज अभी अभी स्वस्त है और आई सु आर्ट नंबर में कल उनको सिफ्ट करा दिया जाएगा चार दिन बाद उनकी छुट्टी हो ज प्रेंगे और डॉक्त रिंदू सिंग थी और मैं था उस टीम है और हम लोगों की साइनी सिस्टर उसा सिस्टर थी और ओटी के सारे वह लोग थे पहली बार निकला इतना बड़ी गठां कि अपने अपने आपने आपने भी निकला था तीन साल पहले वह डायड़ा एक यह यह शूरा रहती है उससे बड़ा टीमर जो यूट्रस रहता है उससे बड़े साइच का है तो उसको जो दिंकेते रहती उससे पहली निकलवा लेता मैं जितना बड़ नहीं पाता लेकिन मरीज की आर्थिकिस्तिति खराब्ती मरीज डरा हुआ भी था तो ऐसी चीज़म तो उनको जनसे वाकर नाम चुला किया अस्पताल में गरी मरीजों का तुरा सा कम रहायती दामों पर अपने अपरेशन होते हैं तो तुरा सा इम्मत बंदी उसकी और अपने इम्मत बंदाई क्या हो जाएगा अच्छी सो जाएगा ज़रूरी नहीं कि बड़ी जगे पर अपने उसको भी देखा गया बीपी को भी लो रखा गया है तो ठीक है मत मरीज दो से तीन देन में चुटी हो जाती चार देन में मैक्सिम चुटी करते हैं जो सब्सक्राइब है ठीक सब्सक्राइब हो